ओके, तो बीबीए करना है बट दिल्ली में रह के दिल्ली के बेस्ट इंस्टीट्यूट से ही परस्यू करना है। सबसे पहले तो मैं आपको बता देती हूँ, दिल्ली एनसीआर में 400 प्लस कॉलेजेस एंड यूनिवर्सिटीज़ है जहाँ से आप बीबीए प्रोग्राम कर सकते हैं Undergraduate लेवल पे रेगुलर। बट अगर आप करियर प्रोफेशनल हैं तो आप distance education से भी बीबीए प्रोग्राम कर सकते हैं, जिसके लिए सिक्स कॉलेजेस है दिल्ली में एंड दो ऐसे कॉलेजेस है जहाँ से आप पार्ट टाइम बीबीए प्रोग्राम भी कर सकते हैं। आज के इस वीडियो में Top 10 BBA colleges के बारे में हम बात करेंगे एंड यहाँ से आप रेगुलर प्रोग्राम कर सकते हैं। स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले नंबर पे है jamia milia islamia. jmi university के बारे में मैक्सिमम स्टूडेंट्स ने सुना होता है और ये नंबर वन पोजीशन पे है। ये एक सेंट्रल यूनिवर्सिटी है, यहाँ पे कई सारे Undergraduate लेवल पे कोर्सेज करवाए जाते हैं। सो बीबीए करने के लिए आपने ट्वेल्थ में मिनिमम सिक्सटी परसेंटेज स्कोर किया है एंड यहाँ पे फ़ीस रहेगी थर्टीन थाउजेंड वन हंड्रेड रुपीज़। एक साल की फ़ीस है ये। फर्स्ट ईयर में आपकी फ़ीस थोड़ी सी ज़्यादा होती है, बाकी जो सेकेंड थर्ड ईयर में आपकी फ़ीस सेम रहती है। यहाँ पे जो एडमिशन होगा उसके लिए आपको जेएमआई का एंट्रेंस एग्जामिनेशन देना है। बहुत क्लियर है, यहाँ पे आपको cuet नहीं देना है, जेएमआई का खुद का जो एंट्रेंस एग्जाम होगा वो आपको निकालना है और उसके बेसिस पे एडमिशन होगा। सैलरी की बात करें तो यहाँ पे जो एवरेज पैकेज आएगा वो अराउंड नाइन लाख पर एनम होगा एंड हाईएस्ट पैकेज यहाँ पे ट्वेंटी फाइव लाख तक भी जा सकता है फॉर बीबीए। Placements के लिए जो कंपनी विजिट करती है यहाँ पे टॉप रिक्रूटर्स आते हैं, जैसे आपका वेदांता है, Tech Mahindra, ICICI bank, India Mart या फिर बायजूस हो गया। इसके अलावा और भी कई सारी ऐसी कंपनीज यहाँ पे विजिट करती है और बीबीए कैंडिडेट या फिर अदर फील्ड के स्टूडेंट्स को रिक्रूट करती है। नंबर टू पे है DTU, Delhi technical university. Delhi technical university में डायरेक्ट एडमिशन होता है मेरिट बेसिस, that is twelfth में अच्छे परसेंटेज होने चाहिए। बट यहाँ पे फ़ीस आपकी बहुत ज़्यादा लगती है, नाइन्टी थाउजेंड एक साल की फ़ीस है। फ़ीस में वेरिएशंस हो सकते हैं, यहाँ पे आप पत्थर की लकीर की तरह मत मान लीजिएगा, जो भी मैं आपको फ़ीस बता रही हूँ एक आइडिया के लिए बता रही हूँ। सैलरी पैकेज की बात करें तो यहाँ पे आप देख सकते हैं एवरेज सैलरी यहाँ पे थर्टीन और thirteen to fourteen lakh per annum गया है, बट हाईएस्ट पैकेज यहाँ पे वन करोड़ पर एनम गया है। सो हाईएस्ट पैकेज एक या दो स्टूडेंट को ही मिलता है, तो इस तरीके से आप एवरेज पैकेज को कंसिडर कर सकते हैं। बाकी टॉप रिक्रूटर्स की बात करें तो यहाँ पे Google, Microsoft, Myntra, Flipkart, Amazon जैसे कंपनी विजिट करती है Placements के लिए। उसके बाद नंबर थर्ड पे है जामिया हमदर्द। जामिया हमदर्द में एडमिशन के लिए आपको cuet देना है, कॉमन यूनिवर्सिटी एंट्रेंस टेस्ट। 2022 में फर्स्ट टाइम इस एंट्रेंस एग्जामिनेशन को कंडक्ट कराया गया है सेंट्रल यूनिवर्सिटीज़ के लिए, जिसमें से जामिया हमदर्द भी cuet के बेसिस पे इस बार एडमिशन लेगी। तो यहाँ पे ट्वेल्थ अपीयरिंग या पास आउट होने चाहिए आप, और एक लाख एक साल की फ़ीस आपकी हो सकती है बीबीए कोर्स के लिए। सैलरी पैकेज अगर आप यहाँ पे देखो तो highest package twelve lakh per annum और average package four to five lakh गया है।
यहाँ पे सीट 150 ही है। एंड एक और बात, यहाँ पे अगर आप बीबीए के अलावा चाहो तो इंटीग्रेटेड बीबीए एमबीए प्रोग्राम भी कर सकते हैं, जो कि पाँच साल का इंटीग्रेटेड कोर्स है और उसके लिए सिर्फ 60 सीट्स ही अवेलेबल है। तो या तो आप बीबीए जो कि तीन साल का कोर्स होता है वो कर लो, या फिर आप पाँच साल का इंटीग्रेटेड प्रोग्राम कर लो जिसमें आपका बीबीए प्लस एमबीए कोर्स होता है। तो नेक्स्ट नंबर फोर्थ पे है NSUT, Netaji Subhash university of technology में एडमिशन लेने के लिए ट्वेल्थ में अच्छे परसेंटेज होना चाहिए। कोई एंट्रेंस आपको नहीं देना है NSUT में एडमिशन लेने के लिए, बट आप ट्वेल्थ पास या फिर अपीयरिंग स्टूडेंट होने चाहिए। और यहाँ की भी फीस अराउंड नाइन्टी थाउजेंड और वन लाख एक साल की फ़ीस हो सकती है। सिक्सटी सीट्स ही है। एंड टॉप कंपनीज की बात करें तो यहाँ पे आपका Emirates, Dubai, Qatar petroleum, मुसिग्मा, अमेज़न जैसी कंपनी विजिट करती है Placements के लिए। नंबर फिफ्थ पे है आईपी यूनिवर्सिटी। आईपी यूनिवर्सिटी या फिर इसके एफिलिएटेड कॉलेजेस में एडमिशन लेने के लिए आपको आईपीयू का कॉमन एंट्रेंस टेस्ट देना होता है। सो ट्वेल्थ में मिनिमम फिफ्टी परसेंटेज होने चाहिए। सिक्सटी फाइव थाउजेंड एक साल की फ़ीस रहेगी यहाँ पे। एंड हाईएस्ट पैकेज यहाँ पे थर्टी टू लाख गया है और average package eight to nine lakh गया है। अगला जो कॉलेज है वो है Jagan Institute of Management Studies Rohini. अब यहाँ पे जो एंट्रेंस होगा that is common entrance test, IP university का ही ये एंट्रेंस एग्जामिनेशन है, इसके थ्रू ही आप यहाँ पे एडमिशन ले सकते हैं। सो अगेन ट्वेल्थ में मिनिमम फिफ्टी परसेंटेज आपने स्कोर किया हो ताकि आप कॉमन एंट्रेंस टेस्ट के लिए अपीयर हो पाओ, और एटी एट थाउजेंड एक साल की फ़ीस रहेगी। देन सीट यहाँ पे सिक्सटी ही है एंड सैलरी पैकेज आप देख सकते हैं। उसके बाद नेक्स्ट जो नंबर सेवन पे है वो है Shaheed Sukhdev college of business studies. तो यहाँ पे पहले आपका डी यू जेट होता था, बट अब आपका सी यू ई टी होगा। एंड इस बार सी यू ई टी हुआ था तो उसके बेसिस पे आप एडमिशन ले सकते हैं। ट्वेल्थ में कम से कम सिक्सटी परसेंटेज होनी चाहिए। फ़ीस यहाँ पे बहुत कम है, ट्वेंटी फाइव थाउजेंड के अप्रॉक्स एक साल की फ़ीस रहेगी। एंड अगर हम सैलरी की बात करें तो हाईएस्ट जो पैकेज गया है वो nineteen to twenty lakh per annum and average six to seven lakh per annum गया है। उसके बाद शहीद सुखदेव कॉलेज जो है वो दिल्ली यूनिवर्सिटी से एफिलिएटेड है एंड दिल्ली यूनिवर्सिटी से जितने भी कॉलेजेस एफिलिएटेड है उन सभी में एडमिशन लेने के लिए आपको सी यू ई टी ही देना होगा, चाहे आप कोई भी प्रोग्राम करना चाहते हो। नंबर एट पे है Bhai Parmanand institute of business studies Shakarpur, और अगेन ये आईपी यूनिवर्सिटी के एफिलिएटेड कॉलेज है, तो यहाँ पे भी एडमिशन लेने के लिए आपको आईपीयू सी ई टी देना है। फोर्टी थाउजेंड एक साल की फ़ीस रहेगी बीबीए प्रोग्राम की और हाईएस्ट पैकेज यहाँ पे ट्वेंटी वन लाख पर एनम गया है। टोटल फोर्टी सीट्स रहेगी यहाँ पे। N I I T, unique solutions, T C S, H C L जैसी कंपनी विजिट करती है प्लेसमेंट के लिए। सो प्लेसमेंट जहाँ पे भी है वहाँ पे कौन कौन सी कंपनीज आ रही है और कितने नंबर ऑफ स्टूडेंट्स को प्लेस कर रही है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। तो नंबर नाइन पे है Geeta Ratan international business school, और यहाँ पे आपका I P U C E T के थ्रू ही एडमिशन होगा। तो ट्वेल्थ में अगेन फिफ्टी परसेंटेज कम से कम होने चाहिए। यहाँ पे कोई सब्जेक्ट रिक्वायर्ड नहीं होता है। बीबीए कोर्स के लिए आप सिर्फ ट्वेल्थ पास होने चाहिए एंड एडमिशन किस बेसिस पे लिया जा रहा है वो इम्पॉर्टेंट है। तो अगेन यहाँ पे भी आपको I P U C E T देना है और एक लाख दस हज़ार के आसपास आपकी एक साल की फ़ीस रहेगी। देन उसके बाद नंबर टेन पे है Bharatiya Vidyapeeth institute of management and research और यहाँ पे आपको बी यू मैट देना है। सो, ये जो इंस्टीट्यूट है यहाँ पे डेढ़ लाख के आसपास आपकी एक साल की फ़ीस रहेगी बीबीए प्रोग्राम की। बट उसके अकॉर्डिंग अगर आप यहाँ पे पैकेज देखो तो हाईएस्ट पैकेज ट्वेंटी लाख पर एनम ही गया है एंड एवरेज पैकेज आपका फोर लाख पर एनम है। तो अगर आप सिर्फ Placements को टारगेट कर रहे हो तो मे बी ये कॉलेज आपके लिस्ट में ना आए और बाकी जो हमने नाइन कॉलेजेस डिस्कस किए हैं उनको आप प्रेफरेंस दे सकते हैं। सो आईपी यूनिवर्सिटी में आपका जो काउंसलिंग होता है वहाँ पे आपको प्रेफरेंस ऑर्डर फिल करने होते हैं जितने भी आईपी या इंद्रप्रस्थ यूनिवर्सिटी से एफिलिएटेड कॉलेजेस होते हैं। ओके, यहाँ पे मैं वीडियो एंड करना चाहूँगी और बीबीए रिलेटेड या कोई अदर फील्ड से रिलेटेड डाउट है आप हमें कमेंट कर सकते हैं एंड हो सके तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिएगा। आज के लिए बस इतना ही। Thank you so much and take care.